हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में आज की वीडियो में बात करेंगे हम GK के बारे में जो कि GK के मैं आपको political history यानि कि political science start कर चुका था जिसमें मैं आपको articles पढ़ा रहा था जो कि हमारे 395 articles थे जिसमें मैंने आपको article number 35 तक करवा दिये थे अगर आपने videos देखी हैं तो ठीक है नहीं देखी है तो मैंने video के description में और अलग से playlist बना रखे चैनल में वहाँ जाकर आप देख सकते हो तो आज हम बात करेंगे इससे आगे की videos को तो दियान रखेगा इस video का pen तक देखते रहें अगर आपको सारी information मिल जाएगी इससे related तो नमशकार दोस्तों मैंने नाम है दीपक आप देख रहे हो D.K. Gupta Online वीडियो सोक government exam चलिए शुरू करते हैं तो देखो आर्टिकल नमबर में आपको 32 तक यानि कि सवधानिक उपचारों का अधिकार यहां तक करवा दिया था जिसको English में बोलते हैं Right to Constitutional Remedies बोलते हैं इसको English में ओके तो अनुछेद 32 तक करवा दिया थे आर्टिकल नमबर 32 तक और मैंने आपको बोला था देखिए आर्टिकल नमबर 29 और 30 यानि कि अनुछेद नमबर 39 और 30 में आपके ये दोनों दे रखें लाट्ट टूडिम मैंने आपको विस्तारित में बताया था इसके बारे में और 31 मैंने आपको बताता है हटा दिया गया है बस 31 जो आर्टिकल हो जम्मू कश्मीर में रखा गया और कहीं पर भी नहीं है जो कि मैंने आपको बताता है भारत में जम्मू कश्मीर के लावा छोड़कर बाकी सबों के 6 मौली का दिकार है और जम्मू कश्मीर के 7 मौली का दिकार है उनका यही था कि संपत्ति का जो अधिकार है वो आपका जम्मू कश्मीर में है बाकी भारत में किसी के पास भी नहीं है भारत में वो पहले था लेकिन 1978 से पहले तक था 1978 में इसको हटा दिया गया था अगर आप से पूछा जाए कि अनुशेद 31 भारत का जो अनुशेद संपत्तिक अधिकार है वो कब हटाया गया था तो 1978 ध्यान रखेगा 1978 में 44 वा अमेंडमेंड यानि कि 44 अमेंडमेंड 44 संसोधन के द्वारा उसको हटा दिया गया था उके कब अनुछ सो अठतर में ऐनी कि 44 संसोधन जो हता है वह करके संपत्ति का अधिकार आर्टिकल नंबर यानि कि अनुछेद नंबर 31 से हटा दिया गया था इसलिए अनुछेद नमबर 31 यहां पर गायब है फिर डिरेक्ट लागया था अनुचेद नमबर 32 वो मैंने आपको लाइस से विस्तारित किया था नहीं देखिए तो एक बार देख लीजिएगा अब बात कर लेते हैं 32 से आगे तो ध्यान रखेगा 32 में जो कि 33, 34 और 35 यह तीनों कि तीनों क्या है आपके मौली का दिकार में शामिल होते हैं जैसे के मौली का दिकार मैंने आपको बताया था 11 से 12 से शुरू जाते हैं 12 और 13 में उसका परीचे दिया गया है लेकिन में मोटिव जो आपका स्टार्ट होता है कहां से होता है 14 से स्टार्ट होता है वैसे आपके आर्टिकल तो अनुचेद 36 से लेकर 51, article 36 से लेकर 51 तक article में क्या है आपके, तो डिरेक्टिव प्रिंसिपल ओफ इस्टेट्स है, यानि कि राज्य के नीति नीदरशन सिध्धान्त, तो राज्य के नीति नीदरशन सिध्धान्त में आपका होता क्या है, डिरेक्टली पहला कुशन तो यही पुछा जाता है कि राज्य के नितिनी दरिशन सिध्धान्त कहां से लिए गए तो यह आयरलेंड से लिए गए है पहली क्लास मैंने आपको बताया था कौन से आर्टिकल में है यह अनुछेद में 36 से लेकर 51 जो अनुछेद है सडक हो, नौकरी हो, राज्य में पार्क हो, स्कूल्स हो बजार हो, उन सबी चीजों का हमें निर्मान करना होता है उस राज्य को अज़े सही तरीके से चलाने के लिए तो उसमें जो भी कार्य किये जाते हैं वो आपके राज्य निति निदेशक सिध्धांत के अनुसार किये जाते हैं शाब्दी कर्थ में बोल सकते हो कि इस अनुछेद में राज्य में नौकरी, सडक, पार्क और स्कूल बनाने के कार्य करती है यह सब कार्य करने का काम राज्य की निति निद्रिशक सिध्धान्त का है यह राज्य को अच्छा बनाने का कार्रे करती है या एक कल्यान कारी राज्य की स्थापना से है या फिर आप से डिरेक्ट पूछा जाए कि राम राज्य बनाने की स्थापना करने की बात किसमें कही गई है तो राज्ये के निती निर्देशक सिध्धान्त के अंदर कही जाती है राज्ये के अंदर जो भी चीज हमें परिवर्तित करनी है अच्छे से अच्छा उसको राज्ये बनाना है तो उसके अंदर जितने भी कार्डे होते हैं वो आपके नाले बनाने हो, सीवर बनाने हो, सड़क बनानी हो, वो सारे के सारे इसके अंदर आते हैं, ओके, राज्ये को फल फूल बनाने के लिए, अच्छा सा उसको निखारने के लिए, सारे काम यहाँ पर आते हैं, तो यह था आपका article number 36,51, इसी के बीच में एक article आता है, 40 जो कि आपका बहुत important है जो कि होता है आपका ग्राम पंचायत यानि कि आपका article number 14 मैंने आपको अलग से यहां लिख रखा है क्योंकि यहां पर से question directly पूछे जाते हैं जो कि यहां पर क्या होता है article number 40 अनुछे 40 होता है आपका ग्राम पंचायत का गठन यानि की organize of village पंचायत धियान रखेगा काफी direct question यहां से पूछा जाता है कि village पंचायत का गठन कोन से आपके या ग्राम पंचायत का गठन कोन से अनुछे में लिखा गया है तो अनुछे 40 के अंदर लिखा गया है अब यह है क्या उसके बारे में बात कर लेते हैं देखें हर गाओं या राजियों में order दिया गया था सरकार के द्वारा कि सभी गाओं या राजियों में पंचायत की शुरुवात या गठन करवाएं हर जो ग्राम पंचायत या ग्राम होते हैं या फिर आपकी गाउं होते हैं जो चहाँ पर आपकी MCD या कोई आपका ऐसा कानून नहीं है जैसे कि ववस्था नहीं होती है लेकिन वहाँ पर पंचायत के अनुसार सारे कारे किये जाते हैं तो वहाँ पर सारे के सारे गाउं, जैसे कि आपके पिछरे इलागे, रूलर्स एरिया होते हैं, वहाँ पर क्या होता है, पंचायत होती है, और जो cities होती है, वहाँ क्या होती है, M-sities होती है, तो वहाँ पर हर चीज़ पर क्या करना था, ग्राम पंचायत है, गठन करना था, ये order दिया गया था सरकार के द्वारा अब ये पंचायत में होता क्या था लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बता देता हूँ जो कि बीच में आपको देखने को मिला था बहुत पंचायत राजस सिस्टम या पंचायत राजस समीती इसको ये भी बोला जाता है जो कि आपका 1995 मे आया था आपका बहुत नाम आया था इसको संसदने वहां पर उस टाइम पर पास कर दिया था ओके इसकी शुरुबात कब कई थी कौन से आर्टिकल में आता है और किसके द्वारा की थी उसके बारे में बात कर लेता है फिर दुबारा ग्राम पंचायत प्याएंगे ओके पं अनुचेद में आता है तो पहला कोशन आपका यहां से यही पूट अप होगा ग्राम पंचायत किसम में आता है अनुचेद 40 में अब पंचायत राज्य सिस्टम किसम में अनुचेद 243 में दोनों अलगा लग है धियान रखेगा बहुत इंपॉर्टन कोशन है यह ओके तो अनुचे 243 में लिखा गया है पंचायत राज्य के बारे में पंचायत राज्य की इस्थान पर दो नामों का परियोग किया जाता है मतलब यह जो पंचायत राज्य सिस्टम है इसको अनुचे 243 में रखा गया है और इसके नाम की जगा पर दो नाम और आपको देखने को मि यह दोनों उसी के नाम है तो ध्यान रखेगा डिरेक्टली एकोशन यहां से पूट अप हो चुका और आगे भी होगा अब बात कर लेते हैं यह पंचायत राज़े सिस्टम जो था वो सबसे पहले किसके दुआरा परिपार्विक्त किया गया था या सामने लाया गया था तो एक व्यक्ति थे बल्वंत राय महता उनके दुआरा दियान रखेगा बहुत इंपोर्टन नाम है बल्वंत राय महता ने कहा या इनके दुआरा इसका गठन हुआ था इसको शुरू किया गया था सन 1959 में भारत के दो राज़ियों में कौन कोन से दो राजियों में पहले कब करा था तो 1969 में करा था 1959 में और कहां किया गया था तो भारत के दो राज्यों में किया गया था कौन-कौन से राजस्थान और अंदरपर्देश और उनके कौन से जिले में तो नागरो और कुनूरु जिले में आपका इस चार्ट किया गया था या आपका ओके इसको जो कि बलवंत राय महताने है, इसको कितने भागों में डिस्टिब्यूट करा था, तो इसको त्रिये स्थरिये विवस्ता की शुरुवात करे थी, यानि कि तीन लेवलों में इसकी शुरुवात की गई थी, तो डिरेक्ली ये पूछा जाता है, कि तीन लेवल में आपका किस ने, ज ये उपर से नीचे इसलिए करा है, क्योंकि सबसे उपर डिस्टिंग काउंसलिंग होता है, उसके नीचे आपका विलेज पंचायत होता है, तो सबसे छोटा जो होगा, वो होगा आपका विलेज पंचायत, जिसे आप हिंदी में ग्राम पंचायत भी कहते हो, फिर इसके या जनपत पंचायत या ब्लोक पंचायत तीनों नाम इसी कही है इसके ऊपर है अगर आपके कोई केस है आपके कोई सुनवाई है अगर आपका वह विलेच पंचायत में जाते हो आप सबसे पहले आप विलेच पंचायत में जाते हो यानि कि आपके जो गाउं के पंचायत या ब्लॉक पंचायद बोलते हो तो यहां पर आप जा सकते हो अगर इस लेवल पर भी आपकी जो क्वारी थी जो आपका केस था वह सॉल्व नहीं हुआ तो इससे ऊपर जा सकते हो आप डिस्टिक काउंसिलिंग वाला यह होता है आपका तीसरा तीन स्थरिये वाला इसलिए क आपका यह है विलेज पंचायद पर गए तो ठीक है नहीं हुआ तो आप पंचायद समीति में जा सकते हो यह इसको इनाम जनपद पंचायद है उसका इनाम ब्लोक पंचायद है वहां पर भी आपका केस वाल नहीं हुआ तो आप डिस्टिक काउंसिलिंग में जा सकते हो सब एक सरपांच ध्यान रहा क्यान रहा हैں एक ग्राम पंचायत में कितने सरपंच होते हैं एक सरपंच नो कितने सरपंच में जोगा वो एक ही होगा ओके नेक्स्ट है ग्राम पंचयत का चुनाव कोन करती है तो ग्राम सभा करती है बहुत इंपॉर्टन कोशन है इंपॉर्टन है ध्यान रखिया काफी बार डिरेक्ली यह बेसिक कोशन पूछ लिया जाता है और बच्चे यहीं पर एक एंफ्यूज हो और उन सभी का वोटर लिष्ट में नाम शामिल हो वो आपका वोटिंग कर सकते है कौन उस ग्राम सभा के सदस्य याणि कि उस गाओं के लोग जिनकी उमर कितनी हो अठारा वर्श हो और उनकी जो वोटइंग लिष्ट में भी नाम हो ध्यान रखिया है अठारा वर्ष उमर होई थी 18 वर्ष वो कब होई थी ध्यान रखेगा इस से पहले जो वोट देनी की उमर थी वो 21 वर्ष थी यानि कि 1989 से पहले जो आपकी उमर बताई जाती थी वोटिंग करने की वो करी जाती यह 21 वर्ष लेकिन 1989 में आपका एक संशोधन किया गया था 61 संसोधन कौनसा amendment number 61 बहुत important question है ध्यान रखेगा कि आपकी voting करने की उमर 21 से 18 कौन से सोजन के द्वारा क्या गया था और कब क्या गया था 1989 में यानि कि 89 में आपका 61 61 शंशोधन amendment के द्वारा आपका जो उमर है 21 से घटा कर 18 खारा वर्ष कर दी गई थी तो ध्यान रखेगा इस कोशन को ओके पहला डेट 1989 और कौन सा 61 संशोधन ओके दोनों डेट को ध्यान रखेगा चलिए आगे की तरफ चलते हैं विलेज पंचायत तो विलेज पंचायत का चुनाव कितने साल के लिए होता है यानि ग्राम पंचायत का 5 साल के लिए किया जाता है बहुत इंपोर्टन्ट है अब ग्राम पंचायत के पास काम करने के लिए कितने विश्य होते हैं दूसरा कोशन के लिए इनका चुनाऊ होता है पांस सालों के चुनाऊ होता है अब कौन-कौन से विशे पर काम करती है उसको खोशाल और विकसित करने के लिए lub नेक्स्ट है, ग्राम पंचायत की सचीव की न्युक्ति कौन करता है, अभी अभी DSSB का जो पेपर हुआ था, उसमें ये कोशन पूछा गया था, कि ग्राम पंचायत, ध्यान रखें, ग्राम पंचायत में आपका एक सरपंच होता है, और 9 से लेका 16 पंच होते हैं, तो वहाँ पर आपके जो सचीव होता है, या जिए कि जो में मुखिया होता है, जैसे कि आपका एक ग्राम पंचायत है, जब भी आपके ग्राम पंचायत जो होता है, वो उठकर किसी ना किसी सचीव के पास जाता है, कि सर, हमारे गाउं को रोड बनाने के लिए, या ट्यूबलल शहा­गया था की gram-panchait के सचीव की नियुक्ति किसके दौरा की जाती है वहां पर option थे gram-panchait के दौरा village-panchait के दौरा ब्लॉक-panchait करने- ब्लॉक-panchait के दौरा कहीं, सरकार के दौरा हो जाती है कई बचुन वहँ पर gram-panchait लगा देते हैं काफी कोशन्स पूछे जाते हैं इसलिए मैंने आपको यहां पर आर्टिकल नंबर 40 डेटेल में बताया नेक्स्ट क्लास में बात करें आर्टिकल नंबर 51 से लेकर आपके 70 यह 72 तक मैं आपको खतम करवा दूँगा क्योंकि बहुत इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट वहां पर जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए और उसके साथ में जो बैल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिए का ताकि आने वाली वीडियोस का नोडिविक्शन आपको टाइम यू टाइम मिलती रहे तो आज की वीडियों बस इतना ही आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स वीडि झाल झाल झाल